जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी ने महाशिवरात्रि बहुत अच्छे से मनाई होगी। कई भक्तों ने चार पहर की पूजा की है, तो अपने अनुभव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। और हाँ, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ सोमवती अमावस्या के बारे में। कल सोमवती अमावस्या है, 20 फरवरी 2023 यानी कि सोमवार के दिन फाल्गुन मास की अमावस्या तिथि है। और सोमवार के दिन जब भी अमावस्या तिथि होती है तो इसे सोमवती अमावस्या कहा जाता है। अब देखिए, वैसे तो प्रत्येक मास में अमावस्या आती है, लेकिन जब अमावस्या तिथि सोमवार के दिन आती है तो इसका महत्व कई गुना बढ़ जाता है। ऐसी शास्त्रों की मान्यता है कि आज के दिन अगर भोलेनाथ की पूजा आराधना की जाती है, माता पार्वती की पूजा की जाती है, तो किसी भी प्रकार की दुख, दरिद्रता और कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। वैसे भी फाल्गुन का महीना भगवान भोलेनाथ और भगवान श्री हरि विष्णु को ही समर्पित होता है। और सोमवती अमावस्या के दिन पीपल वृक्ष की पूजा की जाती है। लक्ष्मी नारायण का स्वरूप मानकर पीपल के वृक्ष की विधि विधान से पूजा करके 108 बार परिक्रमा की जाती है। सोमवती अमावस्या सौभाग्यवती महिलाओं के लिए एक वरदान की तरह होता है। इस दिन सौभाग्यवती महिलाएं व्रत धारण करती हैं, पीपल वृक्ष की पूजा करती हैं और पीपल की परिक्रमा करती हैं। तो ये दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। जब सोमवती अमावस्या होती है उस दिन अगर आप अपने पितरों के निमित्त दान करते हैं, तर्पण करते हैं, अपने पितरों को स्मरण करके उनके नाम पर दीप दान करते हैं या गंगा स्नान करते हैं, तो इससे किसी भी प्रकार के पितृदोष से मुक्ति मिल जाती है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि सोमवती अमावस्या पर कौन से उपाय करने चाहिए, किस प्रकार से पीपल की पूजा करनी चाहिए और किन नियमों का पालन करना चाहिए, कौन से कार्य आज करने चाहिए और कौन से कार्य आज भूल से भी नहीं करने चाहिए। स्नान, दान और दीप दान का शुभ मुहूर्त क्या होगा, किस समय आपको पीपल की पूजा करनी है, ये संपूर्ण जानकारी और इसके साथ ही एक बहुत ही अचूक उपाय आपको शेयर करने वाली हूँ, जो आज आप अगर सोमवती अमावस्या के दिन करते हैं तो किसी भी प्रकार के पितृदोष से, वास्तु दोष से, ग्रह दोष से और कोई भी परेशानी आपके जीवन में हो, चाहे धन प्राप्ति की हो या संतान प्राप्ति की हो, कर्ज से घिरे हो या फिर शत्रुओं से घिरे हो, बीमारियों से घिरे हो, सभी प्रकार की परेशानियों से इस एकमात्र उपाय से आपको मुक्ति मिल जाएगी। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए। दोस्तों, आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि ये एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होगी। और हाँ, अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी।
तो सबसे पहले जानते हैं कि अमावस्या तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है। देखिए, अमावस्या तिथि प्रारंभ हो रही है 19 फरवरी की शाम को चार बजकर अठारह मिनट पर और अमावस्या तिथि समाप्त होगी 20 फरवरी को दोपहर में बारह बजकर पैंतीस मिनट पर। तो सूर्योदयकालीन तिथि के अनुसार 20 फरवरी 2023 को सोमवती अमावस्या मनाई जाएगी। अब इसी दिन आपको पितरों के निमित्त दान और तर्पण इत्यादि भी करना है और अगर आप पवित्र नदी में स्नान करना चाहते हैं तो एक ही दिन की अमावस्या है, इसी दिन आपको सभी कार्य करने हैं। तो सोमवार के दिन सुबह जल्दी उठ जाइए, मतलब आज आप अगर ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सूर्योदय से थोड़ा पहले उठिए ताकि घर की थोड़ी साफ सफाई भी कर लेंगे और उसके बाद सूर्य निकलने से पहले अगर आपका स्नान हो जाता है तो अत्यंत ही श्रेष्ठ होगा। देखिए, आज घर के मुख्य द्वार पर मतलब चौखट की साफ सफाई बहुत आवश्यक है, तो घर के मुख्य द्वार पर अच्छे से सफाई कर लीजिए और इसके साथ ही जल का छिड़काव कर लीजिए या फिर चौखट को पानी से अच्छे से धो लीजिए। वैसे तो पूरे घर में आप साफ सफाई करेंगे ही, लेकिन मुख्य द्वार की सफाई अत्यंत आवश्यक है, ये जरूर कर लीजिएगा आज। तो स्नान से पहले आप अपने घर की साफ सफाई कर लीजिए, उसके बाद आप गंगा जल मिश्रित जल से स्नान कर सकते हैं। वैसे तो पवित्र नदियों में स्नान करने का विधान बताया गया है शास्त्रों में, लेकिन सबके लिए ऐसा संभव नहीं हो पाता है। तो अपने घर में गंगा जल जरूर रखिए और थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर और शुद्ध जल से आप स्नान कर सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार अगर घर में भी गंगा जल मिश्रित जल से हम ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करते हैं तो पवित्र नदियों में स्नान के समान ही फल प्राप्त होता है। और स्नान करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए। आज अगर आप जल में थोड़े से काले तिल मिलाकर भगवान सूर्यदेव को अर्पित करते हैं तो इससे आपके ग्रह दोषों से भी मुक्ति मिलती है और पितृ दोषों से भी मुक्ति मिलती है। तो ये कार्य सभी कर सकते हैं, महिला हो या पुरुष, कोई भी काले तिल मिश्रित जल से भगवान सूर्यदेव को जल दे सकते हैं। और अगर आप काले तिल नहीं मिलाते हैं तो थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी रोली और थोड़े से अक्षत डालकर भी भगवान सूर्यदेव को जल दे सकते हैं। और इसके बाद अपने घर के मंदिर में जो भी देवी देवता विराजित हैं उनकी पूजा कर लीजिए। इसके बाद अगर आपके घर के आसपास कहीं पीपल का वृक्ष है तो वहां जाकर आप विधिवत पूजा आराधना कर सकते हैं पीपल की। और हाँ, जैसे कि सौभाग्यवती महिलाएं आज व्रत धारण करती हैं सोमवती अमावस्या का, तो आज आपको पीपल की परिक्रमा करनी है। आप चाहें तो 108 बार परिक्रमा कर सकते हैं या फिर जितना भी आपसे संभव हो 11 बार, 21 बार, 51 बार, जैसे भी आप परिक्रमा कर पाते हैं, जितना भी आपसे संभव हो उतनी बार परिक्रमा करते हैं। देखिए, परिक्रमा करने के लिए आपको जो सामग्री चाहिए होती है 108, मतलब जितनी परिक्रमा आप करेंगे उतनी संख्या में आपको सामग्री चाहिए। तो आप चाहें तो कुछ मूंगफली के दाने ले सकते हैं, कुछ भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं गिनकर, और इसके अलावा आप सुहाग की सामग्री ले सकते हैं। मतलब जितनी संख्या में आपको परिक्रमा करनी है उतनी संख्या में आप चीज़ें गिनकर रख लीजिए। और हाँ, ये चीज़ें आप घर से गिनकर लेकर जाएंगे तो आपके लिए परिक्रमा करना आसान होगा।
और जैसे कि सोमवती अमावस्या के दिन कच्चे दूध से जड़ को सींचा जाता है, पीपल की जड़ को सींचा जाता है, तो आप एक पात्र ले लीजिए, उस पात्र में आप थोड़ा सा गंगा जल डालकर उसमें दूध डाल दीजिए थोड़ा सा, और इस पात्र को जल से भर दीजिए। इस पात्र में आपको थोड़ा सा अक्षत डालना है, थोड़े से काले तिल डालने हैं और थोड़ी सी शक्कर डाल दीजिए। मीठा जल तैयार कर लीजिए। इसी जल को आप पीपल की जड़ में अर्पित करते हैं और इसके बाद धूप दीप इत्यादि अर्पित करके विधि विधान से, जैसे कि एक नॉर्मल पूजा की जाती है, बिल्कुल उसी प्रकार से पूजा की जाती है। जैसे कि आप पुष्प उपलब्ध हो तो पुष्प लेकर जा सकते हैं, सफ़ेद मिठाई लेकर जा सकते हैं, मिश्री या बतासा लेकर जा सकते हैं, क्योंकि भोग अर्पित करने के लिए हमें कुछ ना कुछ मीठा अवश्य चाहिए होता है, तो जो भी आपके पास उपलब्ध हो, चाहे तो आप फल भी लेकर जा सकते हैं। और हाँ, कलावा ज़रूर लेकर जाइए, अगर आपके पास उपलब्ध हो तो यज्ञोपवीत लेकर जा सकते हैं, जिसे जनेऊ कहा जाता है, क्योंकि पीपल वृक्ष की पूजा लक्ष्मी नारायण का स्वरूप मानकर की जाती है। तो जब आप पूजा करते हैं ना, उस वक्त आपके मन में भगवान श्री हरिविष्णु और माँ लक्ष्मी की तस्वीर छवि बनी होनी चाहिए। जब आप इस प्रकार से विधि विधान से पूजा करते समय भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी का स्मरण करते हैं तो आपके मन की कोई भी कामना हो पूर्ण होती है, दाम्पत्य जीवन सुखमय होता है, अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है, संतान प्राप्ति में आ रही बाधाएं दूर होती हैं, घर में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, मतलब स्थिर लक्ष्मी का वास होता है। और कोई भी आपकी कामना हो, श्री लक्ष्मी नारायण की जब कृपा प्राप्त हो जाती है तो कुछ भी असंभव नहीं रह जाता है। तो विधि विधान से आज के दिन पीपल वृक्ष की पूजा कीजिए। उसके बाद आप अपनी इच्छा के अनुसार परिक्रमा कर सकते हैं, कितनी भी बार परिक्रमा कर सकते हैं। जैसा मैंने बताया, आप चाहें तो 21 बार भी कर सकते हैं, 11 बार भी कर सकते हैं और 108 बार भी कर सकते हैं। और जब आप परिक्रमा कर लेते हैं तो जिस सामग्री से आपने परिक्रमा की है, ये सभी वस्तुएं दान की जाती हैं। मतलब इन चीज़ों का प्रयोग घर में नहीं किया जाता है। जो भी परिक्रमा हम करते हैं जिस चीज़ से, वो चीज़ें हम किसी ब्राह्मण को दान कर देते हैं, या फिर अगर खाने की चीज़ें हैं तो आप बच्चों को बांट सकते हैं। सुहाग की चीज़ें आपने ली हैं तो आप सुहागिन स्त्रियों को दान कर सकते हैं। मतलब परिक्रमा की हुई चीज़ें दान ही की जाती हैं, उनका प्रयोग स्वयं नहीं करना चाहिए। आप चाहें तो अपने लिए, खुद के लिए आप कुछ चीज़ें चढ़ाकर, मतलब पीपल के वृक्ष के पास आप कुछ चीज़ें अपने निमित्त चढ़ाकर, जैसे कि सिंदूर, बिंदी या चूड़ियाँ, और फिर आप अपने लिए रख सकते हैं। लेकिन जिस चीज़ से आप परिक्रमा कर रहे हैं वो सभी चीज़ें आप दान करेंगे। और हाँ, जैसे कि बहुत से क्षेत्रों में ऐसा भी रिवाज होता है कि आज के दिन कुछ चीज़ें पीपल के वृक्ष के पास चढ़ाई जाती हैं और वो किसी धोबन को दान दिया जाता है, तो अगर आपके यहाँ ऐसा होता है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। कुछ जगह पर ब्राह्मण को दान देने का रिवाज है, तो आप अपने घर की जो परंपरा है, जो भी रीति रिवाज है, उसके अनुसार ही सोमवती अमावस्या का व्रत धारण कीजिए। और जो लोग पहली बार सोमवती अमावस्या का व्रत धारण करना चाहते हैं, बिल्कुल इस बार से कर सकते हैं। सुहागिन महिलाओं को अमावस्या तिथि पर एक बात का ध्यान विशेष रूप से रखना चाहिए, आज आपको बाल नहीं धोना है। तो अगर आप बाल धोना चाहते हैं तो एक दिन पहले ही बाल धो लीजिए। अमावस्या और पूर्णिमा पर सुहागिन महिलाएं बाल नहीं धोती हैं, इस बात का ध्यान रखिए। और पीपल की पूजा सुबह की जाती है, जैसे कि सूर्योदय होने के बाद आप पीपल की पूजा कर सकते हैं, परिक्रमा कर सकते हैं। वैसे कई स्थानों पर ऐसा भी होता है कि सुबह सूर्योदय होने से पहले भी पीपल की पूजा कर लेते हैं। कई स्थानों पर ऐसा भी रिवाज देखने में आ रहा है कि शाम को सूर्यास्त होने के बाद पीपल की परिक्रमा करेंगे और पीपल की पूजा करते हैं।
तो आपके यहाँ के अगर इस प्रकार के नियम हैं तो आप उनका पालन कर सकते हैं। वैसे पीपल की पूजा सुबह सूर्योदय होने के बाद ही की जाती है, संध्या काल के बाद पीपल की पूजा नहीं करनी चाहिए। मतलब संध्या काल में आप दीपदान कर सकते हैं, लेकिन बहुत देर रात तक पीपल के नीचे नहीं रहना चाहिए। तो सोमवती अमावस्या है, बहुत श्रेष्ठ दिन है, आज आपको पूजा जरूर करना है। कोई भी पूजा कर सकता है, मतलब पुरुष भी कर सकते हैं, बच्चे भी कर सकते हैं, लड़कियां भी कर सकती हैं। ऐसा कोई विशेष नियम नहीं है कि सिर्फ सुहागिन महिलाएं ही पीपल की पूजा सोमवती अमावस्या के दिन करती हैं। कोई भी कर सकता है और जो भी करता है उसको श्रेष्ठ फल की ही प्राप्ति होती है। अब अमावस्या तिथि है तो आज आप दान अवश्य कीजिए, मतलब ब्राह्मण के निमित्त आज आपको दान की सामग्री निकालनी है। आप चाहें तो गेहूं और गुड़ का दान कर सकते हैं, गेहूं ना हो तो आप आटे का भी दान कर सकते हैं। गेहूं का आटा और गुड़ किसी ब्राह्मण को दान कर सकते हैं, किसी धर्म स्थान में कर सकते हैं दान, या फिर किसी जरूरतमंद को, गरीब को भी दान कर सकते हैं। जैसे भी आपके पास सुविधा उपलब्ध हो दान अवश्य निकालिए। और अगर कोई भी नहीं मिलता है तो गाय को गुड़ रोटी खिला सकते हैं, ये भी एक प्रकार से दान ही कहा जाएगा। और शाम के समय घर के मुख्य द्वार पर दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके अपने पितरों का स्मरण करके एक दीपक प्रज्वलित कीजिए। दीपक आप सरसों के तेल का भी प्रज्वलित कर सकते हैं, चाहे तो तिल तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब जैसे कि बहुत से लोगों के प्रश्न आते हैं कि बाती कौन सी होनी चाहिए। देखिए, वैसे हमारे घर में जो नॉर्मली प्रयोग की जाती है बाती, वो गोल वाली ही बाती होती है जो हम पैकेट का खरीद कर लाते हैं। तो आप चाहें तो उस बाती का भी प्रयोग कर सकते हैं या फिर आप लंबी बाती का भी प्रयोग कर सकते हैं। जो भी आपके पास उपलब्ध हो उसी बाती से दीप प्रज्वलित कीजिए, अपने पितरों को स्मरण कीजिए, दोनों हाथ जोड़कर अपने पितरों का मन ही मन ध्यान करके उन्हें प्रणाम करके उनसे प्रार्थना कीजिए कि आपके जीवन में जो भी परेशानियां हैं उसे दूर करें और जो भी आपसे जाने अनजाने कोई भी गलती हो गई हो तो उसे क्षमा करें। सिर्फ दीपदान करने मात्र से ही आपके पितरों की कृपा प्राप्त हो जाती है और किसी भी प्रकार का पितृदोष हो धीरे धीरे उसका प्रभाव कम हो जाता है। अब देखिए, एक बार आप दीपदान करेंगे और सोचेंगे कि आपको आपके पितरों की कृपा मिल जाएगी तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। जब हम कोई भी कार्य नियमित तौर पर करते हैं, नियम बना लेते हैं कि हर अमावस्या पर अपने पितरों को याद करके उनके नाम पर दीपदान करना है, उनके नाम पर हमें किसी गरीब को, ज़रूरतमंद को भोजन कराना है और कुछ चीज़ें दान करनी है। घर से कोई वस्तु दान निकालते हुए मन में ध्यान करें कि ये दान हम अपने पितरों की प्रसन्नता के लिए, उनकी आत्मा की शांति के लिए, उनकी मुक्ति के लिए दे रहे हैं। अगर आप नियमित तौर पर हर अमावस्या पर इस प्रकार से नियम पूर्वक चीजें करते हैं तो निश्चित ही बड़े से बड़े पितृदोष का भी प्रभाव समाप्त हो जाता है। पितृ प्रसन्न होते हैं तो आपके जीवन में जो भी बाधाएं आ रही होती हैं सभी बाधाएं दूर होती हैं और आपके मन की कोई भी इच्छा हो निश्चित ही वो पूर्ण होती है। तो विश्वास से कोई भी कार्य कीजिए। और अमावस्या तिथि एक बहुत बड़ी पुण्य फल देने वाली तिथि होती है, हर महीने में एक बार आती है। इसे व्यर्थ गंवाने की बजाय इस दिन छोटे-छोटे कोई ना कोई कार्य जरूर करने चाहिए जिससे हमारे पितरों की आत्मा को शांति मिले। तो अमावस्या तिथि पर क्या करना चाहिए ये तो आपने जाना, अमावस्या पर क्या नहीं करना चाहिए इसके बारे में बात करते हैं।
देखिए, वैसे तो प्रत्येक ही दिन हमें इन नियमों का पालन करना चाहिए, लेकिन अमावस्या तिथि पर विशेष रूप से कहा जाता है कि हमारे पितृ हमारे घर के आसपास ही होते हैं, हमारे घर जरूर आते हैं, किसी न किसी स्वरूप में आए पर आते हैं। तो घर के मुख्य द्वार पर कोई भी जीव आता है, चाहे कोई भिक्षा मांगने वाला आए या फिर कोई गाय आती है, कुत्ता आता है, कोई भी जीव आता है, तो अपनी तरफ से पूरा प्रयास कीजिए कि आप उसे कुछ न कुछ खिलाएं अवश्य, या फिर अगर कोई मांगने वाला आता है तो आपके पास जो भी सामर्थ्य हो दान दीजिए। दान देने से कभी भी कुछ भी घटता नहीं है। दान देने से आपके पुण्य फलों में भी वृद्धि होती है, जो भी आपके संचित पाप कर्म होते हैं वो भी कटते हैं और आपके सभी देवी देवता और पितरों का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। और हमेशा ही मैं कहती हूँ, अमावस्या तिथि, पूर्णिमा तिथि, ये तो अपने घर में नियम ही बना लीजिए। कम से कम एक व्यक्ति के खाने की सामग्री का दान अवश्य कीजिए, चाहे आप किसी को भोजन करा दीजिए घर बुलाकर या फिर भोजन की सामग्री का दान कर दीजिए। नियम से ये करना शुरू कीजिए। घर के सभी प्रकार के वास्तु दोष, ग्रह दोष और किसी भी प्रकार का पितृ दोष हो, निश्चित ही समाप्त हो जाता है। तो विश्वास से कीजिए, निश्चित ही आपको लाभ होगा। इसके अलावा घर में किसी भी प्रकार से कलह क्लेश न हो, इस बात का ध्यान रखिए। आज मांस मदिरा का और किसी भी प्रकार के तामसिक चीज का प्रयोग घर में नहीं होना चाहिए। वाद विवाद की स्थिति घर में ना हो, इस बात का ध्यान रखिए। सुबह और शाम दोनों समय घर में गूगल की धुनी दीजिए और गूगल ना हो तो आप कपूर और लौंग जलाकर भी पूरे घर में धुनी दे सकते हैं। ये छोटे-छोटे कार्य आपके जीवन की बहुत सारी परेशानियों को स्वतः ही समाप्त कर देते हैं, चाहे वो आर्थिक तंगी हो, शारीरिक परेशानी हो, शत्रुओं से परेशान हो, कर्ज से परेशान हो या फिर घर की नेगेटिविटी से परेशान हो। किसी भी प्रकार की परेशानी इन छोटे-छोटे उपायों से ही दूर हो जाती है। ज़रूरी नहीं है कि कोई बड़ा उपाय ही करना पड़े। तो करके देखिए हर अमावस्या पर यह नियम, निश्चित ही आपको लाभ होगा। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए अवश्य उपयोगी होगी। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।